Hey guys, welcome back. आप सभी को फिर से बहुत बहुत स्वागत है एक और नए फ्रेश एपिसोड में Free Fire बैटल ग्राउंड्स का। और गाइस आज के इस एपिसोड में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Headshot rate को कैसे इंक्रीज कर सकते हो और साथ ही साथ उसे कैसे मेंटेन करके रख सकते हो ताकि वो आपके प्रोफाइल में भी दिखे। अब ऐसा बिल्कुल नहीं है कि गाइस जो लोग Headshot मारते हैं वो ही ज्यादा प्रो होते हैं। अगर आप Bodyshot से बंदा मार सकते हो तो वो भी बहुत अच्छी बात है, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस बात है कि आप बंदा कितनी जल्दी मारते हो। अगर आप Bodyshot से बंदे को जल्दी मार पा रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप Headshot से मारते हो तो वो भी अच्छी बात है। क्योंकि अगर आप एक ऐसी गन चलाते हो जिसका डैमेज बहुत ज्यादा है, अब जैसे एग्जांपल के लिए मैं अपनी बात करता हूं, अगर मैं ऑम से किसी बंदे को Bodyshot भी मारता हूं तो वो मिनिमम 165 का लगता है और वो मैक्सिमम 330 के आसपास तक चला जाता है। अब सोचो 300 का अगर Bodyshot पड़ रहा है तो Headshot मारने की क्या ही जरूरत है, ठीक है। तो अगर आप ए सी एट्टी या फिर एस के या ड्रैगन ऑफ जैसी गन चला सकते हो तो उनका Bodyshot ही इतना हाई होता है कि Headshot की जरूरत नहीं पड़ती। But still headshot rate high होना बहुत अच्छी बात है, क्योंकि जितना Headshot rate आपका हाई होगा आप उतनी जल्दी से सामने वाले एनिमी को नॉक कर पाओगे। बट वो Headshot rate हाई से मेरा मतलब है आपके Fire Power वाला, ऐसा नहीं कि वो जो प्रोफाइल में दिखता है वो वाला Headshot rate, क्योंकि वो जो प्रोफाइल में Headshot rate दिखता है वो ये बताता है कि बंदे को आपने हेड से मारा, मतलब लास्ट गोली उसके सर पे लगी जिसका आपका किल आ गया, और उससे पहले चाहे आपने कितने ही बॉडी मारे उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। तो वो जो प्रोफाइल का Headshot rate होता है उसको लोग मेंटेन भी करते हैं आराम से, और बाद में जब आप उनका एक्चुअल गेम प्ले देखोगे तो वो इतना अच्छा नहीं रहता। आप सोचोगे यार इसका नाइन्टी परसेंट का Headshot rate है, बट यार यहाँ तो ये बंदे मार ही नहीं पा रहा ढंग से, तो वो क्या रहता है वो लोग मेंटेन करके रखते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आप अपने प्रोफाइल का Headshot rate को कैसे इंक्रीज कर सकते हो और उसे पूरे सीजन कैसे मेंटेन करके रख सकते हो। तो अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हो तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करो, अदर वीडियोस चेकआउट करो। मैंने रिसेंटली काफी सारे tips and tricks के वीडियोस अपलोड करे हैं, और इस वीडियो को जल्दी से कर दो लाइक, फिर हम आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो बस यार बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। गाइस मेरा नाम है DEATH RAIDER, आप देख रहे हैं DEATH RAIDER GAMING. आइए करते हैं गेमिंग। सो गाइस अब मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ कि Headshot rate दो तरीके से हम काउंट करते हैं इंसान का। एक होता है उसके जो प्रोफाइल में दिखता है जिससे कि पता चलता है उसने कितने बंदे Headshot से मारे, एक होता है उसके Fire Power में, मतलब कि वो उसका Fire Power कितना स्ट्रॉन्ग है, वो सामने वाले एनिमी को कितनी जल्दी नॉक कर सकता है। अब बहुत से बंदों के साथ ये रहता है कि उन लोगों का एक Headshot जरूर लगता है, फिर बाद में किल Bodyshot लगने की वजह से बॉडी किल काउंट हो जाता है। बट इसका मतलब ये नहीं कि उन लोगों का Headshot rate बेकार है, बस उनका जो है कि वो प्रोफाइल में नहीं दिख रहा है। इसका मतलब होता है उनका Fire Power काफी अच्छा है। बहुत लोगों के साथ मैंने देखा, इनफैक्ट मेरे साथ भी काफी बार ऐसा रहता है, मैं बंदे को दो तीन Headshot मारता हूँ, लास्ट वाला Bodyshot लग जाता है और मेरा जो है फिर वो बॉडी किल चलाता है, इसलिए प्रोफाइल में मेरा उतना ज्यादा Headshot rate नहीं दिखता। बट इन रियल अगर आप देखोगे इसका मेरे गेम प्ले पर घंटा कुछ फर्क नहीं पड़ता, because मेरा Fire Power काफी ठीक ठाक है, मैं सामने वाले एनिमी को काफी जल्दी से नॉक कर देता हूँ। इसका असर आपको मेरे प्रोफाइल के केडी रेट पर भी दिख ही जाएगा, आपको बीस के आसपास का मेरा केडी रेट मिल ही जाएगा। तो एक तो होता है ये Fire Power वाला Headshot rate जिसे हम Fire Power बोलते हैं नॉर्मल टर्म्स में। दूसरा होता है गाइस प्रोफाइल का Headshot rate. अब आज हम प्रोफाइल वाले Headshot rate के ही बारे में बात करने वाले हैं। अब जैसे कि आप जानते हो सीएस रैंक का सीजन कल ही स्टार्ट हुआ है, कल परसों, तो अभी आपके पास पूरा टाइम है इस सीजन अपना Headshot rate मेंटेन करने का, क्योंकि आप जानते हो काफ़ी ज़्यादा कूल लगता है बंदों को दिखाने में कि आपके प्रोफाइल में Headshot rate कितना है। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको पांच टिप्स और ट्रिक्स देने वाला हूं जिनको अगर आप फॉलो करते हो तो डेफिनेटली आप अपना Headshot rate इंक्रीज कर सकते हो और साथ ही साथ उसे मेंटेन करके रख सकते हो पूरे सीजन में, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं गाइस टिप नंबर वन से। तो सबसे पहली टिप है गाइस, सबसे इंपॉर्टेंट टिप है इस पूरे वीडियो की, वो है आपकी एम, आपकी एक्यूरेसी। अगर आपसे Headshot लगेंगे ही नहीं तो आप Headshot rate कहाँ से मेंटेन करोगे, उसे कैसे इंक्रीज करोगे। तो सबसे पहले तो आपको Headshot rate मारना आना चाहिए। अब जैसे कि मैंने इससे पहले बताया था, Fire Power अगर आपका स्ट्रांग है और बट आपके बॉडी के ला रहे हैं तो वो आपके प्रोफाइल में रिफ्लेक्ट नहीं होगा। अब अगर सामने फुल 200 हेल्थ का बंदा है, आप उसको एक Headshot मारते हो और लास्ट में Bodyshot लग गया तो वो आपका बॉडी का ही किल आएगा, वो उससे मैटर नहीं करेगा कि आपने बंदे को 180 का Headshot मारा है। अगर उसको लास्ट में एक 20 का Bodyshot लग गया तो वो आपका बॉडी किल ही आएगा, ठीक है। तो आपको कोशिश ऐसी करनी है कि आपके जो ज़्यादा शॉट्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा Headshot लगे। अब जैसे इस क्लिप में आप बैकग्राउंड में देख सकते हो, मैं यहाँ बंदे मार तो रहा हूँ, बंदों में मैं हेड मार रहा हूँ और इस वजह से बंदे काफ़ी ज़्यादा जल्दी नॉक हो रहे हैं। तो आप बोल सकते हो इस क्लिप में कि Fire Power काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, बंदे को Headshot लग रहे हैं और वो जल्दी से नॉक हो रहे हैं। बट किल आप देखोगे कि मेरे को किल Bodyshot का आ रहा है हमेशा, क्योंकि लास्ट गोली जो है वो बॉडी की लग रही है। तो आपको अपना एम इंप्रूव करना है, अपनी एक्यूरेसी इंप्रूव करनी है कि आपके ज़्यादा Headshot लगे। जैसे कि आप इन क्लिप्स में देख सकते हो, इन क्लिप्स में क्या है कि बंदे को दो तीन से ज़्यादा Headshot लग रहे हैं, जिससे कि काफ़ी ज़्यादा हाई चांस है जो मेरे को किल मिले वो भी Headshot का ही किल मिले। तो इसी तरीके से आपको अपने एम पे ज़्यादा इंप्रूव करना है। अब आप अपना एम कैसे इंप्रूव कर सकते हो उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा अलग वीडियोज़ हैं, आप बोलोगे तो कभी बाद में मैं आपको समझा सकता हूँ, बट फिलहाल आज इस वीडियो में हम ये बात नहीं करेंगे। तो आज की इस वीडियो में बस इतना कि आपको अपने एम को ज़्यादा इंप्रूव करना है, अपनी एक्यूरेसी पे बहुत ज़्यादा मेहनत करनी होगी। अगर आपका Headshot rate कम आ रहा है, अगर आपके एक दो Headshot लगते हैं, किल लास्ट में बॉडी का आ जाता है, तो अब आप मुझसे पूछोगे कि इसको सही कैसे किया जाए, कि Headshot rate को थोड़ा इंक्रीज कैसे किया जाए कि हमारी ज़्यादा बुलेट्स हेड पे लगे। तो उसके लिए एक ही सिंपल सा सोल्यूशन है, आपको प्रैक्टिस करनी होगी ज़्यादा से ज़्यादा, आपको अपनी सेंसिटिविटी इस तरीके से एडजस्ट करनी होगी कि आपके तीन चार कम से कम Headshot लगे, पहले जो बुलेट्स हैं वो तीन चार हेड पे लगे, उसके बाद बॉडी लगे। क्योंकि देखो पूरी मैगजीन की सारी गोली हेड पे लगना ये इतना आसान नहीं है, क्योंकि गन रिकॉइल होने लगती है। तो जब तक गन रिकॉइल हो रही है, जब तक उसका रिकॉइल बिल्डअप हो रहा है, तब तक आपके कम से कम तीन चार शॉट हेड पे लगने चाहिए। तो उसके लिए आपको काफी ज्यादा प्रैक्टिस करनी होगी। नेक्स्ट टिप है गाइज, अब आती है वेपन चॉइस के बारे में। अब सीएस रैंक में आप जानते हो फार्माज एक्स एक काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग गन है, ग्रोजा भी आ गई है, ग्रोजा भी काफी स्ट्रॉन्ग है, एम टेन, डबल वेक्टर, कुछ गन्स ऐसी हैं जो सीएस रैंक में जीतने के लिए लोग यूज करते हैं। जब राउंड मुश्किल में होता है तो लोग उसको जीतने के लिए यूज करते हैं। बट आप देखोगे फार्माज एक्स से अगर आप बंदे को मारते हो तो बहुत जल्दी नॉक हो जाता है, बट किल वहां पर बॉडी का आता है, क्योंकि वही सब आप लोग क्या करते हो, full zoom in zoom out करते हो। तो जूम इन जूम आउट करने से सारे शॉट्स बॉडी ही पड़ेंगे, आपको किल बहुत ही जल्दी मिल जाएगा। आपका Fire Power इसका मतलब काफी स्ट्रॉन्ग है, आप बंदे को बहुत जल्दी मार पाओगे, बट किल आपको बॉडी का मिलेगा। तो अगर आप लोग Headshot rate मेंटेन करना चाहते हो तो आपको फार्माज एक्स जैसी गन्स चलाना छोड़ना होगा, क्योंकि अगर आप ऐसी गन्स का यूज करोगे ज्यादा से ज्यादा तो आपको बॉडी किल ही आने वाले हैं। तो आपको गन्स ऐसी यूज करनी है जिनसे आपके Headshot rate ज्यादा लगे। अगर आपके एम टेन से ज्यादा Headshot लगते हैं तो आप एम टेन चलाओ ज्यादा से ज्यादा। अगर आपके यूएमपी से ज्यादा हेड लगते हैं तो आप यूएमपी चलाना स्टार्ट करो।
आपके अगर एम पी फोर्टी से लगते हैं आप एम पी फोर्टी चलाओ, क्योंकि गाइस देखो गन दो तरह की होती है। एक गन ऐसी होती है जिससे हमारे हेडशॉट ज्यादा लगते हैं, बट एक ऐसी होती है जिससे चलाने में मजा आता है। अब जैसे अगर मैं अपनी ही बात करूं तो मेरे को देखो एम पी फोर्टी और यू एम पी से मेरे ज्यादा हेडशॉट लगते हैं, बट मेरे को शॉटगन चलाने में भी मजा आता है। आप क्लिप्स में देख सकते हो मैं शॉटगन से बंदे को ईजिली मार पाता हूँ, बट शॉटगन से क्या है कि मेरा देखो बॉडी किल आ रहा है, मैं शॉटगन से हेडशॉट उतने नहीं मार पाता। बट वहीं अगर आप मेरा गेम प्ले देखोगे एस एम जी गन्स के साथ तो मैं एस एम जी से ज्यादा हेडशॉट मारता हूँ। तो अगर मेरे को अपना हेडशॉट रेट मेंटेन करके रखना है तो मेरे को शॉटगन चलाना काफी कम करना होगा और जिस गन से ज्यादा हेडशॉट लगते हैं उसी पर फोकस करना होगा। थर्ड टिप है गाइज अपने किल्स को कंफर्म करना। जो भी आपके हेडशॉट वाले किल हैं, अगर वो ओपन में नॉक है या कवर में जाने वाले हैं, कवर में नॉक है, तो आपको सबसे पहले उन्हें कंफर्म करना है। क्योंकि अगर आप किसी बंदे को हेडशॉट से नॉक करते हो और वो कवर में जाकर रिवाइव हो जाता है, फिर उसे या तो आपका कोई टीममेट हो सकता है कि चुरा ले, या फिर अगर आप दोबारा से नॉक करो हो सकता है कम हेल्थ का बंदा है, एक Bodyshot में ही मर जाए क्योंकि अभी अभी वो रिवाइव होकर उठा होगा। तो सबसे पहले जो चीजें करनी है अगर आपको अपना हेडशॉट रेट मेंटेन करना है तो आपको अपने हेड वाले किल्स कंफर्म करने हैं। तो अभी आप लोग क्या सोच रहे होगे कि इसका मतलब बॉडी शॉट्स वाले किल हमें कंफर्म नहीं करने हैं, उनको नॉक रहने दो, उनको रिवाइव होने दो। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपने किसी बंदे को बॉडी से नॉक कराया, मतलब Bodyshot से नॉक कराया और वो कवर में जा रहा है, आप देख रहे हो कि वो कवर में जाने वाला है और रिवाइव हो सकता है, तो आपको उसे तुरंत वहीं पे फिनिश कर देना है, फिर चाहे वो बॉडी का किल हो चाहे हेडशॉट का। बट अगर आपने एक बंदे को ओपन में नॉक कराया, वो बिल्कुल ओपन में नॉक है और वो Bodyshot से नॉक हुआ है, तो आपको उस केस में उसे कंफर्म नहीं करना है। क्योंकि देखो इसके दो सिचुएशंस हैं। पहला सीन ये है कि कोई उसे रिवाइव करने आएगा ही नहीं, वो ओपन में तड़प तड़प के मर जाएगा, तो आपको किल बॉडी का आ ही जाना है। देखो उसमें तो आप कुछ कर नहीं सकते, क्योंकि आप जबरदस्ती किसी से नहीं बोल सकते एनिमी से जाके कि जा तू भाई अपना बंदा रिवाइव कर, मैं इसको दोबारा से मारूंगा, हेडशॉट का किल लेना है मुझे, बॉडी का किल मैं नहीं लेता। तो वो अगर नॉक हुआ है बॉडी से ओपन में तो उसका मरना तो तय है। बट एक दूसरा सीन ये हो सकता है कि सामने वाली टीम का हो सकता है वो बहुत ही ज़्यादा प्रो प्लेयर हो, सारे टीममेट कहें नहीं हम तो इसको रिवाइव करके रहेंगे, अपनी जान पे खेल के जाएंगे, इसे रिवाइव करेंगे। तो उस सीन में क्या होगा, वो लोग उसे रिवाइव करने के लिए आएंगे, भगे भगे उस पर वॉल मारेंगे। तो ये बात आप भी जानते हो, सीधे भगते हुए बंदे में कितने ही प्यारे हेडशॉट रेट लगते हैं, तो आपका एक चांस इंक्रीज हो जाएगा एक हेडशॉट का किल लेने का। और अगर आप उसे हेडशॉट से मार देते हो तो आप सोच सकते हो आपको कितना फायदा होगा कि आपका जो बॉडी का किल था वो भी आएगा और साथ ही साथ आपका एक हेडशॉट का किल आएगा जो उसे क्लैश कर देगा, और एक राउंड में आप दो किल निकाल लोगे तो आपके टीम का भी फायदा ही फायदा है। टिप नंबर फोर है गाइज, आपको अपना जो स्क्वाड में रोल है उसको चेंज करके ट्राई करना चाहिए। देखो अगर जैसे कि आप अपने स्क्वाड के ग्रेनेडर हो, आप हर राउंड में ग्रेनेड से खेलते हो और ग्रेनेड से बंदे को मारते हो, तो ग्रेनेड से तो हेडशॉट रेट बढ़ेगा नहीं, ग्रेनेड से सारे किल बॉडी के आएंगे। या फिर आप अपनी टीम के स्नाइपर हो, आप मार्क्समैन राइफल चलाते हो, स्नाइपर चलाते हो, स्नाइपर से यूजुअली लोग Bodyshot ही ज़्यादा मारते हैं, तो आपके किल बॉडी के आएंगे, तो अगेन आपका हेडशॉट इस, इससे डिक्रीज हो जाएगा। वो बात अलग है कि चाहे आप अपनी टीम को कितना ही सपोर्ट करो ग्रेनेड से या फिर स्नाइपर से, कितने ही बंदे नॉक निकालो, इन दी एंड आपका हेडशॉट रेट डिक्रीज ही होने वाला है। तो अगर आपको अपना हेडशॉट रेट इंक्रीज करना है तो आप अपना रोल अपने स्क्वाड में चेंज कर सकते हो। आप अपने टीममेट्स को बोल सकते हो कि तुम लोग ग्रेनेड करो, मैं इस बार रश करता हूँ, या इस, इस बार मैं तुम्हें दूर से असॉल्ट राइफल से सपोर्ट करूंगा। जिस गन से आपके हेडशॉट लगते हैं उस गन को ज्यादा प्रेफर करो और अपना रोल अगर स्क्वाड में चेंज कर सकते हो तो करके ट्राई करो। ग्रेनेड चलाना और स्नाइपर्स चलाना कम कर दो। सो गाइस टिप नंबर फाइव है आपकी हेडशॉट रेट इंक्रीज करने के साथ साथ एक अच्छा गेमिंग एक्सपीरियंस लेने के लिए। तो काफी बार क्या होता है, आप हेडशॉट रेट इंक्रीज करने में इतना ज्यादा पागल हो जाते हो कि आप अपने टीममेट्स का गेम स्पॉइल करने लगते हो। अब वो कैसे, अब आप देख रहे हो ऐसी सिचुएशन है कि सामने वाले जो अपोनेंट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा लीड में है, मतलब सामने वाली टीम लीड में है, आप लोग अभी गेम हार रहे हो, बट स्टिल अभी भी आप डेजर्ट ईगल लेके ओपन में वॉक कर रहे हो वन टैप मारने के लिए, Headshot rate इंक्रीज करने के लिए, और सामने वाले बंदे आपको फार्मास एक्स से आराम से भून दे रहे हैं। तो ऐसे में क्या होगा कि आप जल्दी मर जाओगे, इससे आपकी टीम को काफ़ी ज़्यादा नुकसान होगा। तो सिचुएशन के अकॉर्डिंग देखो, अगर आपको लग रहा है सामने वाली टीम काफ़ी कमजोर है, उस राउंड में आप हेडशॉट्स के लिए ट्राई कर सकते हो, आप ओपन में नूब वॉक कर सकते हो। बट अगर देख रहे हो सामने वाली टीम अच्छी है तो आप आपको अपने टीम की तरफ से खेलना चाहिए। आपको उस समय अपने Headshot rate को भूलकर बॉडी किल आ रहा है, हेड का किल आ रहा है, जैसा किल आ रहा है किल करना चाहिए और अपनी टीम को जिताना चाहिए, क्योंकि एट दी एंड गेम का मजा तभी है जब आप लोग उसे एंजॉय करो, जब आप लोग बूया निकालो। ऐसा नहीं है आप अपने Headshot rate इंक्रीज करने के चक्कर में बाकी लोगों का गेम प्ले खराब करो। सो गाइस अभी तो सीजन बस स्टार्ट हुआ है, पूरा सीजन अभी बचा हुआ है, तो देखते हैं सीजन के एंड तक किसका Headshot rate कितना रहने वाला है। आप लोग सीजन के एंड में आकर जरूर से कमेंट करना वीडियो के नीचे और मुझे बताना कि आपका Headshot rate कितना है, क्योंकि इस सीजन मैं भी सोच रहा हूँ सी एस रैंक में अपना Headshot rate मेंटेन करके रखने की। फिलहाल मैंने बस पच्चीस तीस मैच खेला है और उनमें मेरा Headshot rate अभी सिक्सटी के आसपास है, तो मैं कोशिश करूंगा इसको सीजन के एंड तक सेवेंटी करने की और सेवेंटी पे मेंटेन रखने की। और सीजन के एंड में मैं खुद आकर अपनी इसी वीडियो में कमेंट करके आपको अपना Headshot rate बताऊंगा और आप लोग भी अपना Headshot rate बताना, कमेंट करना मत भूलना सीजन के एंड में। और इस वीडियो में फीडबैक मेरे को ज़रूर देना गाइस, ये tips and tricks आपको कैसे लगे, इनसे आपकी कुछ हेल्प हुई या नहीं हुई। और सबसे ज़रूरी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना इसी तरह के tips and tricks वीडियोस के लिए। और मैं देख रहा हूँ यार आप लोग पिछले tips and tricks वाले वीडियो से लाइक्स बहुत ही कम कर रहे हो यार, ऐसा नहीं चलेगा। मैं डेली आपको tips and tricks लाने का कोशिश कर सकता हूँ, बट आपको क्या करना है, आपको लाइक ज़रूर से करना है वीडियो को और इसे दबा के शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ। मैं मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।